मूवी पूरी एंड तक देखी मैंने शुरुवात मैं ही तालिबान अफगानिस्तान के अंदर बड़े से बुद्धा की स्टैच्ई को गिरा देता है जिससे clear समझ में आ जाते है कि इस मूवी के अंदर कुछ सो sensitive topic, facts से भरपूर और controversial होने वाला है लेकिन चार negative और तीन positive point के बाद अब decide कर सकते हो क्या ये movie ठेटर में देखनी चाहिए या कुछ महीनों में Amazon Prime पर आएगी तब देखेंगे negative number one, पहले मुझे लगा कि इसी movie का CGI एकदम third class होगा लेकिन फिर interval में मैंने आदिपुरिश का teaser देखा बड़े परदे पर, ये कि बड़े परदे के लिए बनी है तब इस movie का CGI में हजम कर पाया honestly speaking, action scene में दबा के green screen यूज किया है movie के अंदर एक scene है जहां पे अक्षे कुमार को suit पहना आ जा रहा है, literally हाँ हाथ फैला के ऐसे खड़ा है, उसके हाथों पे green screen का reflection दिख रहा है, उससे समझ में आते है audience को कितना जादा for granted लिया, और ये ही नहीं, इनका CG है तो तब expose हो जाए, जब wide angle के shot होते है, desert की अंदर, या फिर वो underwater वाला, अरे बाप, रे मत पूछो भाई, literally character को cut paste करके कोई screen saver के उपर चिपका दिया हो, ऐसा feel हो रहा था, ये तो कुछ नहीं, जितने भी female characters हैं, पता नहीं, director की क्या दुश्मनी थी, इनसे, इनको एकडम नकली और forceful दिखाया है, जैकलीन का तो पूछो ही मत भाई, ये से movie के characters को irritate नहीं कर रही है, हमें भी इरिटेट करती है, stupid questions पूछ किये, by the way, ये scientist है movie के अंदर, और बात-बात पे overacting, वो accent चिर चिर आ गई थी, second आपके adventure के अंदर, ये लोग पानी में से, हवा में से, यहां-वाहां से, कहां-कहां से निकलते हैं, लेकिन मजाल है, चैकलीन दीदी का एक टक्का भी make-up खराब हुआ हो, बाकि सारे characters के चेहरे के उपर काला पोद दिया, लेकिन जैकलीन को कोई हाथ नहीं लगाएगा, मैं scan कर रहा हूँ बार-बार चैकलीन को कि कहां चुपाया, इसने make-up kit, माकसम में सिर्फ make-up kit ही ढून रहा था, तीसरा negative था, voice the week, पता नहीं से मेरे theater के साथ ही ऐसा था, voice over का आवाज एकदम अलग stereotype और background एकदम बड़ा, comment करके बताना, अब भी तो रूख को CGI के ऊपर थोड़ी बात करते हैं, PlayStation के game है न, इससे भी ज़्यादा realistic लगते हैं, लेकिन फिर भी इनोंने 500 करोड बरबाद नहीं कि इस पर, ये सारे negative point भी आपको कम लगेंगे, तीन positive points से, सबसे पहला सत्यदेव, AP character, जो movie के अंदर एक guide है, लेकिन इनका बहुत बड़ा रोल है, end of first half में इनकी entry होती है, खा गया है character को हनू, बास, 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 spoiler नहीं, दूसरा positive point, thank you so much, Akshay sir, इस movie के अंदर गाने नहीं थे, रचसाथ संग का remake बना के तो आपने band बजाई गाने डालके, नहीं तो भाई 2 hour 24 minutes की movie, 3 घंडे चले जाती, लेकिन बहुत बड़ा positive point है movie की storytelling, मुझे सब पता है कि क्या होने वाला end, लेकिन फिर भी movie के अंदर जो beach beach में facts डालते थे, adventure दिखाते थे, वो मुझे कार्ति की ये two movie की याद दिला रही थी, अगर movie की storytelling अच्छी हो ना, तो हम poor CGI को नजर अंदाज कर सकते, first half मैं इंडिया के अंदर रामसेतू का evidence ढूंते है, second half मैं रावन का evidence ढूंते है, श्री लंका में इन सब के बीच, अक्षे कुमार के fans पूछेंगे भाई, अक्षे कुमार की बारे मैं बता, क्या बोलू मैं, same वही, वो केसरी जैसा कुछ outstanding performance देखने मिलेगा, या फिर Padman की तरह end में monologue देखने मिलेगा कुछ नहीं था ऐसा, he was just there, कुछ खराब भी नहीं किया, कुछ अच्छा भी नहीं हुआ, मैंने कहा ना, सत्यदेव, AP character खा गया पूरा, end में मैं यही कहूंगा, theaters में अगर कुछ entertaining चाहते हो family के साथ, तो perfect movie है, लेकिन अगर आप बहुत सारी movies देख चुके अलरेड़ी, तो खत्रों के किलाड़ी मत बनो, Amazon Prime पे बहुत जल्दा आजाएगी, एक दो करोट जादा दिया न Amazon Prime में, तो कल ही आजाएगी, जरुरत से जादा आपने प्यार दिया इस channel को 1 million cross हो गये हम, अब बस genuine reviews के दुरू मुझे सेवा का मौका दीजिए, thank you so much, love you, take care, bye